नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल MasterToyaj में। दोस्तों, अगर आप DSSSB PRT की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पे DSSSB PRT के previous year के सभी क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करा रहा हूं। आज के अपने इस वीडियो में हम DSSSB PRT के teaching methodology paper का सॉल्यूशन देखेंगे। वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन इसमें दिया गया है, भारत में समावेशी शिक्षा को लागू करने में क्या चुनौतियां हैं। इसमें दिया गया है पहला, भारत में दिव्यांग व्यक्तियों के लिए कोई नीति नहीं है। दूसरा दिया गया है, समावेशी शिक्षा प्राप्त करने का लंबा मार्ग और विविध है। तो पहला ऑप्शन दिया गया है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, दूसरा ऑप्शन है केवल सेकंड, तीसरा ऑप्शन ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड, और चौथा ऑप्शन है केवल फर्स्ट। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, केवल सेकंड, यानी समावेशी शिक्षा प्राप्त करने का मार्ग लंबा और विविध है, यही चुनौतियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से कौन सी नीति लैंगिक असमानता के लंबे इतिहास को पहचान कर यह कहती है कि लैंगिक असमानता अतीत की संचयी विकृति है। पहला ऑप्शन दिया गया है शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति 1986 यानी 1986 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति। दूसरा ऑप्शन है विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग 1942 से उन्नीस सौ उनचास। तीसरा ऑप्शन है कोठारी आयोग 1964 से उन्नीस सौ छाछठ और चौथा ऑप्शन है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 यानी NEP 2020। तो क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, शिक्षा पर राष्ट्रीय नीति 1986। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, छात्रों को एक प्रयोग का प्रदर्शन करते समय निम्नलिखित में से किस बैठने की व्यवस्था का उपयोग किया जाना चाहिए। इसमें पहला दिया गया है शिक्षक के सामने आधे घेरे में बैठे छात्र। दूसरा दिया गया है कक्षा में पंक्तियों में बैठे विद्यार्थी और शिक्षक स्वयं को विद्यार्थियों के सामने खड़ा रखते हैं। इसका पहला ऑप्शन है केवल सेकंड, दूसरा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर है option number first, option number third केवल फर्स्ट, यानी शिक्षक के सामने आधे घेरे छात्र में बैठे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन शिक्षण के शिक्षार्थी केंद्रित उपागम के संदर्भ में सत्य नहीं है। पहला ऑप्शन दिया गया है छात्र निष्क्रिय रूप से सुनकर और पढ़कर सीखते हैं। दूसरा ऑप्शन है करके सीखना आधार है। तीसरा ऑप्शन है सक्रिय सीखने का अभ्यास किया जाता है और चौथा ऑप्शन है प्रदर्शन सीखने के उद्देश्यों की श्रेष्ठता को दर्शाता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, छात्र निष्क्रिय रूप से सुनकर और पढ़कर सीखते हैं, जो कि सत्य नहीं है और सभी सत्य हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सी मानसिक स्वास्थ्य उपचार तकनीक सही सुमेलित है? पहला दिया गया है व्यक्तिगत मनोचिकित्सा उपचार जिसमें एक चिकित्सक परेशान व्यक्ति को आमने सामने देखता है। दूसरा है पारिवारिक चिकित्सा, जो कि उपचार जिसमें एक चिकित्सक परिवार के कामकाज के स्वरूप का विश्लेषण करने के लिए पूरे परिवार को एक साथ देखता है। तीसरा है व्यवहार चिकित्सा। व्यवहार चिकित्सा क्या है? उपचार जिसमें एक बच्चा स्वतंत्र रूप से खेलता है जबकि एक चिकित्सक देखता है और कभी-कभी टिप्पणी करता है, पूछता है, प्रश्न करता है या सुझाव देता है। तो इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है फर्स्ट एंड सेकेंड, दूसरा ऑप्शन है फर्स्ट सेकेंड थर्ड, तीसरा ऑप्शन है फर्स्ट एंड थर्ड, चौथा ऑप्शन है सेकेंड एंड थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर है option number second, first second and third, तीनों सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सरकार को कर का भुगतान करने का सत्य कारण बताता है? पहला दिया गया है सरकार द्वारा रक्षा, पार्क, सब्सिडी जैसी सार्वजनिक सेवाएं प्रदान करना। दूसरा है प्राकृतिक आपदा आपदाओं के बाद लोगों के पुनर्वास के लिए इसका उपयोग करना। पहला ऑप्शन है पहला ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकेंड दोनों, दूसरा ऑप्शन है केवल सेकेंड, तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकेंड। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यानी फर्स्ट एंड सेकेंड दोनों दोनों सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन है, अभ्यास का नियम अधिगम के तीन नियमों में से एक है, इन नियमों को किसने विकसित किया है? पहला ऑप्शन दिया गया है जीन पियाजे, दूसरा है रविंद्रनाथ टैगोर, तीसरा ऑप्शन है सिगमंड फ्रायड और चौथा ऑप्शन है ई एल थार्नडाइक। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है option number four E L Thorndike. Thorndike ने अभ्यास का नियम दिया है, प्रभाव का नियम दिया है, तत्परता का नियम दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर एट है, नवजात शिशु की संवेदी क्षमताओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? पहला दिया गया है जन्म जन्म से पहले श्रवण कार्यात्मक होता है। दूसरा है जन्म के समय दृष्टि सबसे कम विकसित इंद्रिय होती है। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है केवल सेकंड, दूसरा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड, तीसरा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों और चौथा ऑप्शन है केवल फर्स्ट। तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर है option number third, first and second दोनों दोनों राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत में समावेशी शिक्षा के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला दिया गया है 2005 में मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने विकलांग बच्चों और युवाओं की शिक्षा में समावेशन करने के लिए एक राष्ट्रीय कार्य योजना को लागू किया। दूसरा दिया गया है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 सभी बच्चों को उनकी जाति, धर्म, क्षमता आदि की परवाह किए बिना शिक्षा प्रदान करना सुनिश्चित करता है।
क्वेश्चन नंबर नाइन में ऑप्शन पहला दिया गया है केवल सेकंड, दूसरा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, तीसरा ऑप्शन है ना तो फर्स्ट ना ही सेकंड और चौथा ऑप्शन है केवल फर्स्ट। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर है option number second, first and second दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन है, निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 के लिए बच्चों के अधिकार में स्थानीय प्राधिकरण के कर्तव्यों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला दिया गया है प्रवेश के लिए प्रति व्यक्ति शुल्क लेना, दूसरा है शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण सुविधा प्रदान करना और तीसरा है शैक्षणिक कैलेंडर तय करना। जिसमें पहला ऑप्शन दिया गया है केवल फर्स्ट, दूसरा ऑप्शन है फर्स्ट एंड थर्ड, तीसरा ऑप्शन है थर्ड, जिसमें तीसरा ऑप्शन है सेकेंड एंड थर्ड, जिसमें ये सेकेंड एंड थर्ड है और चौथा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकेंड। तो क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, केवल फर्स्ट, यानी प्रवेश के लिए प्रति व्यक्ति शुल्क लेना, जो कि कथन सही नहीं है और दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, जीन जैक्स रूसो ने अपनी पुस्तक एमिल में नैतिक विकास की त्रिचरणीय योजना को जोड़ा। इन चरणों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला दिया गया है शैशवावस्था और बाल्यावस्था में शिष्य पर आवश्यकता द्वारा नियंत्रण होना चाहिए। दूसरा है बाल्यावस्था और यौवन के बीच शिष्य पर उपयोगिता द्वारा नियंत्रण होना चाहिए। इसमें पहला ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड, दूसरा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है केवल सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर है option number second, first and second दोनों, मतलब दोनों कथन सही दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता अधिगम की समस्या समाधान पद्धति में शामिल है? जिसमें पहला दिया गया है एक लक्ष्य प्राप्त किया जाना चाहिए किया जाना है, दूसरा है सचेत, नियोजित और उद्देश्यपूर्ण हमले के माध्यम से महसूस की गई कठिनाई को चुनौती देना। पहला ऑप्शन है इसमें फर्स्ट एंड सेकंड दोनों, दूसरा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड और तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है केवल सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर है option number first, first and second दोनों, यानी एक लक्ष्य प्राप्त किया जाना है और सचेत, नियोजित और उद्देश्यपूर्ण हमले के माध्यम से महसूस की गई कठिनाई को चुनौती देना है, जो कि अधिगम की समस्या समाधान पद्धति में शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, महिलाओं और पुरुषों के गुणों के बारे में अक्सर बिना किसी आधार के विश्वासों और अपेक्षाओं का एक साझा लोकप्रिय समूह है। जिसमें पहला ऑप्शन दिया गया है धार्मिक रूढ़ी रूढ़िवादिता, दूसरा ऑप्शन है लिंग रूढ़िवादिता और तीसरा ऑप्शन है आयु रूढ़िवादिता और चौथा ऑप्शन है आत्म रूढ़िवादिता। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, लिंग रूढ़िवादिता, जो कि महिलाओं और पुरुषों के गुणों के बारे में अक्सर बिना किसी आधार के विश्वासों और अपेक्षाओं का एक साझा लोकप्रिय समूह है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान में मूल अधिकार नहीं है? पहला है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा है समता का अधिकार और चौथा है संपत्ति का अधिकार। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, संपत्ति का अधिकार। संपत्ति का अधिकार चौवालीसवें संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा मौलिक अधिकार की सूची से हटा दिया गया है, जो कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ एक के तहत इसको स्थान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, उन्नीस सौ चौरानवे में किस शहर में प्लेग का प्रकोप था? इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है कोलकाता, दूसरा है दिल्ली, तीसरा है सूरत और चौथा है मुंबई। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड यानी सूरत। सूरत में उन्नीस सौ चौरानवे में प्लेग का प्रकोप था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, पूर्व स्वतंत्रता भारत में एक्ट वर्ष का निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? पहला है आर्म्स एक्ट अठारह सौ अठहत्तर में, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अठारह सौ उन्यासी में आया था और तीसरा है इल्बर्ट बिल अठारह सौ नब्बे। इसमें ऑप्शन दिया गया है, पहला ऑप्शन है फर्स्ट एंड थर्ड, दूसरा ऑप्शन है सेकेंड एंड थर्ड और तीसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट और चौथा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकेंड। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, केवल फर्स्ट। आर्म्स एक्ट अठारह सौ अठहत्तर में आया था। भारतीय शास्त्र अधिनियम है जो कि आर्म्स एक्ट। और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब आया था? अठारह सौ अठहत्तर में आया था, ये अठारह सौ अठहत्तर में आया था। और इल्बर्ट बिल कब आया था? इल्बर्ट बिल अठारह सौ चौरासी में आया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में वोट के लिए महिलाओं का संघर्ष प्रथम विश्व युद्ध के दौरान मजबूत हुआ, इस आंदोलन को कहा जाता है। पहला दिया गया है महिला मताधिकार आंदोलन, दूसरा है यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में पहला ऑप्शन दिया गया है केवल फर्स्ट, दूसरा ऑप्शन है ना ही फर्स्ट ना ही सेकंड, तीसरा ऑप्शन है केवल सेकंड और चौथा ऑप्शन है फर्स्ट एंड सेकंड दोनों। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, केवल फर्स्ट, यानी महिला मताधिकार आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन है, कोल्ब के मॉडल के अनुसार अनुभव को ग्राह्य करने के आधार पर अधिगम की शैली हो सकती है। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है अपसारी, पहला दिया गया है अपसारी कथन है, दूसरा कथन है आत्मसात। जिसमें पहला ऑप्शन है केवल फर्स्ट एंड सेकेंड, दूसरा ऑप्शन है केवल फर्स्ट, तीसरा ऑप्शन है केवल सेकंड और चौथा ऑप्शन है ना तो फर्स्ट ना ही सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यानी फर्स्ट एंड सेकंड दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, दी गई पंक्तियों को पढ़िए और सही शैक्षिक विचार विचारक की पहचान कीजिए।
इसमें विचारक की पहचान करना है इस क्वेश्चन में। इसमें कथन दिया गया है, इन्होंने विद्यालय के सामाजिक और नैतिक स्वरूप पर जोर दिया। उनका मानना था कि एक विद्यालय को लघु समुदाय, एक अपरिपक्व समाज के रूप में कार्य करना चाहिए। जिसमें पहला ऑप्शन दिया गया है रविंद्रनाथ टैगोर, दूसरा ऑप्शन है रुडोल्फ स्टेनर, तीसरा ऑप्शन है अल्फ्रेड विने और चौथा ऑप्शन है जॉन डीवी। तो क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर है option number four, John Dewey. तो अब ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 20। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 20 है, बार बार पलक झपकना किस अक्षमता का लक्षण हो सकता है? पहला है इसमें श्रवण दोष, दूसरा है अधिगम अक्षमता और तीसरा ऑप्शन है दृश्य दोष और चौथा ऑप्शन है वाक दोष। तो क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, दृश्य दोष। मतलब बार बार पलक झपना झपकना यह एक दृश्य दोष का लक्षण है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी प्रकार की वीडियो मैं बनाता रहूंगा। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।